त्रिसंकु पर विश्वा मित्रनी कृपा विश्वा मित्रना तपवाथी त्रिसंकु नुद सदेहे स्वर्गमा चवू। त्रिसंकु पर विश्वा मित्रना तपवाथी त्रिसंकु नुद सदेहे स्वर्गमा चवू। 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 अपना बाल को भोजन विना अत्यांत दुखी थया, त्यमने बुख्या जो इने खावा, माटे सामो मेडवा माटे हूं वन्वन मा पटकवा लागी। त्यारे थोड़ो सामो प्राप्त थयो, त्याना वड़े थोड़ो समय पसार्त करियो। दुख कोने कहू। पच्छी में नक्की करियो कोई दन्वान वेक्ति ने एक बालक वेची ने तेना पैसा मा थी बिजा बालक कोणी रक्सा करू। बालकोंने बचावनों विजो कोई रस्तो न थी। महा भाग आओ विशारीन में वेचवा नी आ वाद पुत्र ने कही। त्यारे थे खुबज गबराईने रड़वा लाग्यो। वो लोक लाजनों त्याक करने रड़ता बालक ने लईने घर थी निकड़ी। रस्तामा मने अत्यांद गबराईली जोईने राजसी सत्यवरत जीये। पुछियो आ बालक केम रड़े चे त्यारे में तेमने कही। राजन त्यारे आ बालक ने वेचवा माटे लई जाओ। मारी वाद सामिनीने ते राजा नुँ रद़य दया थी प्रिगडी गए। तेमने मने कही। तमे आ बालक ने लईने करे जाओ। ते यहार पची तेमने मारा बालकोनू बरन पोसं करियू। काउसिक ते राजकुमान्ना दुखी थवा थी, युह पन अत्यन्त दुखी छू। कारण के मारा कारणे जी ते राजाने चंदार थऊ पड़ियू छे। तेथी हमें ता पने बाल कोई पन उपाये ते राजा ने रक्षा करवी एज आपनु परम करतवी छे व्यास जी कहें चे सत्रू सदन राजा मुनीवर विश्वा मित्र नी ते परम साजवी पत्नी दया जनक स्तिती मां मुकाय गया है था तेमने वाज सामेन आस्वासन अपता विश्वा मित्र जी बोली आएक कमाल जवान नेत्र वाली बयम का दुष्कार ना समयमा रक्षा करवी ने तमारा पर जेने मोटो उपकार करियो छे ते राजा ने वुशाप माती अवस्य छोड़ावीस मारे विद्याने तपना बहत्ति तेना दुख नो तुरंत नाश करे श्राजन मुनिवर कोशिक परमार्थ तत्तोना परम विद्वान था तेमने तेमने प्रिय पत्नी ने आस्वासन आपी ने विचार करियो कि आ राजा नू दुख कहिरी ते दूर करू पचि ते वो त्रिक संग राजा पासे गया ते समय ते वो चंडाल नी आकृति मा अत्यांत दिन दुखी थाई ने एक चंडाल ने घर रहता था मुनिये आउता जोईने तेमने आश्चरी थी तुरूंत दंड नी जैम सरीट पर पड़ी ने मुनियना चरण मा चरण पकड़ी ली था तेरे द्वी जिवर कौशिक जीए आथ नी आथ थी पकड़ी ने उभाक करिया ने आस्वसन आप तक कहिए हूँ पुर्व कार्मा में यग्य करवा माते वसिष्ट जिन्य आप प्रात्ना करी ने कहिए हूँ मुनियवर हूँ एक उत्तम यग्य करवा इच्छु छोगी आप ते यग्यना आचार्य थाओ है मुनिय श्रेष्ट में तेमने कहिए हूँ मुनिय राज आप एव यग्य करावो जैनाथी हूँ सदे है स्वर्गमा जै सकूँ आज शरीरे इंद्र लोकमा जवानों मारो आग्र अतू त्यारे वसिष्ट जीए क्रोधित्त थाइने मुने कहिए हूँ अरे मा मुर्ख तर्या मानव शरीर थी स्वर्गमा कहिरी थे परम पवित्र मुनिराज में स्वर्गना लोगमा आवीने फरी थी वसिष्ट जने कहिए हूँ बिजो कोई आच्चारिय पासे यग्य करावीने मारो कार्य संबन करावी थे आप रणे कहिवा थी तेमने मने साप आपी दिदो मुर्ख तु चंडा था या मुनिवर मने साप आप केम थेयो तेनों कारण में आपने कहिए हूँ आप मारा दुखनों नास करवा पूरी दिते समर्थ चोड़ व्यास जी कहें चे राजन त्यार पछी सर्ववाद थी छेवट सुधिनी वाद कहिने त्रिसंकों मौन थे गिया आप सामड़ने विश्वा मित्र मुनी मंत्रित करिया निमंत्रन निमंत्रित मुनियों यग्यनों हेतु समझीने आवानों इनकार करियो आवाद जाने ने विश्वा मित्र जी उदास थे गिया तेहों अत्यांत दुखी थे या त्यारे त्यारे त्रिसंकों राजा पासे गया त्यां जैने त्रिसंकों राजा ने राज़न्द्र वसिष्टे बदा ब्रामनोंने यग्यमा आवता रोखी लिता छे। राज़न्द्र गणा कानी तपस्चर्या थी मने आप पुनिय प्राप्त थेवतु। तमे प्रसंता प्रोग आप पुनिय ना बड़े इंद्रलोक मा पथारो। तमारू कल्यान थाओ। व्याजी कहेचे जन्मे जै ब्रामन सेष्ट विश्वा मित्रजी ना प्रमने केवाती तेमने तपस्चर्या ना प्रव। पुनिय प्रभावती तेक सने त्रिसंकु राजा पाणे नी पक्सी नी जैम वेक्ती उपर चडिया। तेमनी आकृती हती क्रूर ने चंडानी हती। यहरे त्यों इंद्रलोक नी नजीक पहुंचिया तेरे देवताव इंद्रने कई। प्रभु देवताव नी जैम वायु जेवी तीवर गतिती आकास्मा उडिने कौन आवी रियो छे। चंडानी आकृती वालोवा मानस खुब बयंकर देखाई छे। इंद्र तुरंत उठ्याने तेने आवी रेला त्रिसंकु ने जोया। इंद्र तेमने अलखी गया। त्रिसंकु राजा विस्वा मित्रजी नाम लईने कहर जोया। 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 राजान त्रिसंकु उपर थी निचे पड़ी रहा अता परम्तु कोशिक मुणी ना कहवा थी तेमना तपो बढ़ने लिधे अर्धे रस्ते आकास मात्ते थंभी गया। त्यार पची मुणी एक बिजा स्वर्णी रत्ना करव आत्मा जड़ लाई। आच्मन करियो ने एक म आयग्यनु आयजन करियो। विश्वा मित्र जीना प्रमाने प्रयत्नने जानिनने इंद्र विश्वा मित्र पासे आवियाने कईउ हे ब्राह्मन सत्य पुरूस आप सुक करो छो। अटला क्रोध नुशुक कारण छे मुणी वर नवी रचना तमे ना करो अने मने आज्या क करो। विश्वा मित्र जी बोल्या ये इंद्र अत्यन दुखी त्रिसंकु तमारा स्वर्ग माथी निचे पडिर आचे आप प्रेम पुर्वक्त तेने स्वर्ग मा स्थान आपो। अने एक उत्तम विमान मा बैसाडिया अने काउसिक मुनी नी आज्या लईने स्वर्ग मा जवात तैयार थे गिया। पत्नी साथे अवेध्या मा रहता आता। लांबाव समय व्यतित थे ओवाचेता तेमना युवान पत्नीक सर्गर्वर्पान नाता। तेरे अरिश्चंद्र राजा ने चिंता थे। गुरुदेव वसिष्ट जीना अस्त्रम पर गया। गुरुदेवने मात्थू नमावीने प्रणाम करिया। पत्ता ने पुत्त्र न स्थवानू दुख व्यक्तक्त करिय। राजा कईू ये तर्मने चार्णारा मुनिवर आप ज्योतिष्ट ना अने मंत्र विद्याना प्रकांड विद्वान छो। गुरुपा करिने ओ उपाय करो के जेथी मने संततित थाई। व्यास जी कहें चे ब्रह्मा जीना मानस्पुत्र मुनिवर वसिष्ट जी ए अरिश्चंद्र राजानी दोखनी वाज सामवड़िने विचार करियो ने कईू। वसिष्ट जी बोलिया माराज तमारी वाज साची छे तमे जर्ण ना प्रदान देवता वरोण नी उपासना करो। स्रद्धा पुर्व का आराधना करवाती तमारी इच्चा पूरी थसे। कारण के वरोण थी वधिने संता नापव में जो कोई देव सक्सम न थी। धर्म मां आस्ता राकनारा राजा तमे वरोण देवतानी आराधना करो। तमारों कारिय अवस्य सिद्ध थसे। मनुष्य प्रारब्द ने पुरुसात बन्नेनू महत्व जानू चोई। परिश्त्रम करिया विना कोई कारिय काई शिद्ध काई रिते थाई सके। है शिष्ट राजा तत्व दर्शी मनुष्य खंद थी परिश्त्रम ने उद्धम करों चोई। प्रयत्न करवा थी कारिय मा सफ़ता मलेचे तेमा कोई संका न थी। राजान अत्यन तेजस्वी गुरुदेव वसिष्ट जिनी आवाद सामलेन राजाये तप करवानों निश्ची करियने गुरुदेव वसिष्ट जिनने प्रणाम करिया ने त्यां थी रवाना थाई गिया। गंगा किनारे एक परम पवित्र स्थान पर पदमासन वाली ने तेव बैसिक लिया। अपनार पुत्र अफवानी गुरुपा करो। त्रण प्रकाना रून माती मुक्त थवा माटे आ मे आतप करियो छे। त्यारे वरुण देवे गुरुपा करिने एक पुत्र अप्यों छे। त्यार भजी अरिच्चंद्र ना जीवननों अनेक वातों व्यास जीये जन्मे जैनिक राजायने कई अत्याई तेर चवत पंदर सोण अने सत्तर संपूर्ण। झाल